Hello everyone, welcome to kitchen champ. आज हम बनाएँगे कच्चे आलू और सूजी का बहुत ही स्वादिष्ट और मज़ेदार नाश्ता। ये ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बनेगा और इसे बनाना बहुत ही आसान है, झटपट से तैयार हो जाएगा। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। अब यहाँ पर मैंने एक आलू ले लिया छील करके। आप दो आलू भी ले सकते हैं। जो मैंने ये आलू लिया है ये थोड़ा बड़ा है, इसलिए मैंने एक ही लिया है। तो आलू को मैंने ग्रेट कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने आलू को छलनी में डालने के बाद में तीन से चार बार पानी में साफ़ कर लिया है इसे। तो वैसे तो पानी इसका झर चुका है, थोड़ा सा और निचोड़ करके हम डाल देंगे बोल के अंदर। तो आलू को जब हम साफ़ करके डालते हैं तो नाश्ता क्रिस्पी बनता है और टेस्टी भी बनता है, क्योंकि इन इसका स्टार्च पूरा निकल जाता है। तो आलू को मैंने निचोड़ करके पूरा बोल में डाल लिया है और अब हम डालेंगे आधा कप सूजी और आधा कप बेसन डाल देंगे। आप अकेले सूजी से भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। अब डालेंगे एक कप पानी और सभी चीज़ों को अच्छे से एक बार मिक्स कर देंगे। तो अब हम इसमें और चीज़ें ऐड करेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच जीरा पाउडर। अब डाल देंगे आधा चम्मच चाट मसाला। आप या तो चाट मसाला या फिर अमचूर पाउडर कुछ भी डाल सकते हैं, नाश्ता चटपटा बनता है। और आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च और आधा चम्मच कलौंजी। कलौंजी डालने से नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। अब स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और आधा चम्मच अजवाइन डाल देंगे। अजवाइन डालने से नाश्ता डाइजेस्ट हो जाएगा। अब डाल देंगे तीन हरी मिर्च बारीक बारीक कट की हुई। मिर्च आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अब डाल देंगे बारीक बारीक कट किए हुए करी पत्ते। तो मैंने करी पत्ते डाले हैं, आप धनिया पत्ता भी डाल सकते हैं। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप अपने पसंद से बारीक बारीक कट करके कोई सब्ज़ी भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो मैंने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है और पेस्ट की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की है, तो आप देख सकते हैं। तो अब हम इसमें और कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। तो ये पेस्ट हमारा तैयार हो चुका है। अब मैंने गैस के ऊपर एक पैन रखा है और तेल डाल देंगे। गैस ऑन कर देंगे, तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। अब डाल देंगे आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच सरसों और इन्हें थोड़ा सा चटकने देंगे। थोड़ा सा कलर चेंज करना है, ज़्यादा इन्हें काला नहीं करना है। अब डाल देंगे पेस्ट जो हमने तैयार किया है। अब हम फटाफट लगातार चलाते हुए इसे लो फ्लेम पर मिक्स करते रहेंगे। ये चलाते चलाते अभी गाढ़ा हो जाएगा। इसमें गाढ़ा होने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। और ध्यान रहे बीच में बिल्कुल भी ना छोड़ें, नहीं तो नीचे से चिपक जाएगा। तो अब यहाँ पर इसे मुझे चलाते हुए सिर्फ और सिर्फ एक से डेढ़ मिनट हुआ है, तो ये थिक हो चुका है, ये डो फॉर्म में आ चुका है। अब हम गैस ऑफ कर देंगे। अब यहाँ पर मैंने कांच की एक ट्रे ले ली है और इसके अंदर अच्छे से घी लगा देंगे। आप कोई भी ट्रे प्लेट ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप कांच की ही लें, कोई भी बर्तन में आप इसे सेट कर सकते हैं। तो ट्रे को मैंने घी से अच्छे से ग्रीस कर दिया है और अब डाल देंगे नाश्ते वाला डो और इसे अच्छे से सेट कर देंगे। अब हम इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे ताकि ये सेट हो जाए। तो अब इसे रखे हुए सिर्फ आधा घंटा हुआ है, ये अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब मैंने यहाँ पर एक प्लेट ली है और डीमोल्ड कर देंगे। आप ट्रे के अंदर भी कट कर सकते हैं, लेकिन मैंने बाहर निकाल लिया है इसे। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से सेट हुआ है ये।
अब हम इसे कट कर लेंगे। तो आप अपने पसंद से कोई भी शेप में इसे कट कर सकते हैं। मैं स्क्वायर शेप में इसे कट कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से पीसेस कट हुई हैं इसकी। अब मैंने यहाँ पर एक टिफ़िन लिया है। इस नाश्ते को आप ढेर सारा बना करके टिफ़िन में डालकर फ्रीज में रख सकते हैं। और जब भी कम भूख हो या फिर बच्चों को लेट सेट हो जाए या फिर ब्रेकफास्ट में आप इस नाश्ते को झटपट से फ्राई कर सकते हैं। ये एक हफ्ता तक ख़राब नहीं होगा। अब चलते हैं इसे फ्राई करने के लिए। तो अब यहाँ पर मैंने एक पैन में ऑयल डाल के रखा है और ऑयल गर्म हो चुका है। अब जितने पीसेस आएँगे उतने पीसेस एक साथ डाल देंगे और फ्लेम लो टू मीडियम पर इसे अच्छे से फ्राई होने देंगे। तो थोड़ा सा सीखने के बाद में इसे इस तरह से हिला देना है ताकि नीचे से चिपके नहीं, जले नहीं। तो अब यहाँ पर इसे फ्राई होते हुए डेढ़ से दो मिनट हो चुके हैं और ये थोड़ा सा नीचे से सीख चुका है तो सभी को हम पलट देंगे। तो मैं सेलो फ्राई कर रही हूँ, आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं इसे। आप डीप फ्राई करेंगे तो ये जल्दी फ्राई हो जाएगा झटपट से ही, लेकिन सेलो फ्राई में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो अब यहाँ पर इसे फ्राई होते हुए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। तो मीडियम आंच पर मैंने इसे फ्राई किया है और इसका अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर हो गया है। अब हम सभी को एक झारे पर निकाल लेंगे। तो अभी ये सॉफ्ट है और ये ठंडा होने के बाद में ये ऊपर से क्रिस्पी हो जाएगा। तो पहला बैच हमारा तैयार हो चुका है। इसी तरह से सारा नाश्ता फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये ज़्यादा ऑयल भी नहीं सोखता है। तो नाश्ता हमारा तैयार हो चुका है। आप इसे सॉस के साथ या फिर कोई भी रायते के साथ, मैंने रायता बना के रखा है, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा इसके साथ ये। तो आप किसी चीज़ के भी साथ खा सकते हैं। तो अब यहाँ पर इसे बनाए हुए कम से कम आधा घंटा से ज़्यादा हो चुका है। तो आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं ये कितना क्रिस्पी बना है। तो ये ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बना है और ये बहुत ही चटपटा स्वादिष्ट नाश्ता तैयार हो चुका है और ये झटपट से तैयार हो जाता है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना, जितना हो सके अपने फैमिली और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ आपके पास नोटिफिकेशन तुरंत पहुँच जाए। Thank you, take care, bye bye. फिर मिलते हैं एक और नए रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।